तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल CAREER POINT और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
हेलो फ्रेंड्स, CAREER POINT में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूँ 18 जून के और 17 जून के current affairs. तो कल मैं कुछ किन्हीं रीजंस की वजह से 17 जून के current affairs नहीं डाल पाया था, तो इसलिए मैं आज लेकर आया हूँ ताकि आपका नुकसान ना हो, बच्चों का नुकसान ना हो, इसलिए हम ये 17-18 जून के दोनों इकट्ठे ही आज लेकर आए हैं। कल हमने पीडीएफ वगैरह बना ली थी, लेकिन हम किसी किन्हीं रीजंस की वजह से जो वीडियो है वो नहीं डाल पाए थे। तो आज हम दोनों 17 और 18 जून दोनों के current affairs पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हैं 17 जून के current affairs. तो 17 जून में सबसे पहले नेशनल न्यूज़ क्या है, धर्मेंद्र प्रधान जो हैं उन्होंने लॉन्च किया है नेशन का first Indian gas exchange and online delivery based gas trading platform. तो जैसे कि पिछले हफ्ते हमने पढ़ा था कि जो इंडियन कोयल एक्सचेंज स्थापित की गई थी, तो उसी तरह से अभी इंडियन गैस एक्सचेंज स्थापित की गई है ताकि जो ऑनलाइन है delivery based gas trading platform वो क्या उसके डेवलप हो सके। तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के जो विजन है provide to provide clean, affordable, sustainable and equitable supply of energy, तो सभी को क्लीन और अफोर्डेबल रेट पे, सस्टेनेबल और इक्विटेबल मतलब सबको बराबर क्या मिल सके, सप्लाई ऑफ एनर्जी मिल सके टू एवरी सिटीजन। तो उसके के लिए क्या किया गया है, एक उस जो उन्होंने एक प्रधानमंत्री जी ने एक दृष्टि दिखाई थी, उसके तरफ क्या है कि कदम है भारतीय गैस एक्सचेंज। तो notably I G X will work as wholly owned subsidiary of the Indian Energy Exchange. तो जो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज है उसके अंडर ये काम करेगा। आई जी एक्स होगा जो which is India's energy market platform है। कौन है एनर्जी मार्केट प्लेटफॉर्म? तो एनर्जी मार्केट प्लेटफॉर्म है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, तो उसके अंडर काम करेगा I G X. Through I G X competitive price discovery will facilitate availability of gas at lower prices without any government interface. तो क्या है कि इसमें गवर्नमेंट का कोई इंटरफेस नहीं होगा। जो आई ई एक्स है, आई जी एक्स है, आई ई एक्स के अंडर जो आई जी एक्स है वो अपने आप ही जो कम्पिटिटिव है प्राइस के अकॉर्डिंग, जो मार्केट डिमांड वगैरह के अकॉर्डिंग जो प्राइसेस है उनको ऊपर नीचे कर सकेगा। तो गवर्नमेंट का इसमें क्या कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा। However the prices of domestically produced natural gas is decided by the government. तो जो डोमेस्टिक जो लेवल पर जो डेवलपमेंट होगा, जो प्रोड्यूस में प्रोड्यूस होगा नेचुरल गैस, उसका जो प्राइसेस वगैरह है वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। लेकिन जो बाहर से मान लो इंपोर्ट होकर आएगा तो उसके लिए कौन आई जी एक्स है वही क्या डिसाइड करेगा, कम प्राइस वगैरह जो है डिसाइड करेगा। It will not be sold on the gas exchange. तो जो गवर्नमेंट के जो डोमेस्टिक प्रोड्यूस होगा जो गैस, नेचुरल गैस, उसका प्राइस गवर्नमेंट डिसाइड करेगी और जो ये है ये जो गैस एक्सचेंज है उसमें सोल्ड नहीं किया जाएगा। जो जो डोमेस्टिक वाला प्रोडक्ट है तो वो बाहर गवर्नमेंट अलग से सेल करेगी।
तो recently liquefied natural gas terminal owners state run gas authority of India limited यानी कि गेल है जो, एंड जो Petronet limited, Petronet L N G limited है पी एल एल, उन्होंने ज्वाइन करके क्या मिला है आई जी एक्स, उनमें आई जी एक्स में क्या उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। तो अभी P N G R B के बारे में जान लेते हैं। चेयरमैन है दिनेश कुमार सराफ और जो हेड हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में है। या आई एक्स के बारे में जान लेते हैं, इसका managing director and C F C E O है राजीव श्रीवास्तव एंड हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट न्यूज़ है employees provident fund organisation E P F O से रिलेटेड, उन्होंने लॉन्च किया है एक मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट। तो इसमें जो ई पी एफ ओ के ई पी एफ ओ ने स्थापित किया है मिनिस्ट्री ऑफ मिनिस्ट्री के अंडर, तो उन्होंने लॉन्च कर दिया है multi location claim settlement facility को। इस फैसिलिटी के अंदर क्या होगा, जो ओल्ड यूजिंग सिस्टम है और ज्योग्राफिकल जुरिस्डिक्शन का क्लेम प्रोसेस का, उसकी तरह क्या करेगा ये यूज़ करेगा। और इस फैसिलिटी क्या करेगी, जो ई पी एफ ओ के ऑफिसेज हैं जहाँ पे भी हैं, मान लो पूरे इंडिया में कहीं भी E P F O office है, तो वहाँ पे आप कहीं भी कहीं भी रीजनल ऑफिस हो गया या कहीं भी कंट्री के अंदर कहीं भी कहीं भी जो रीजनल ऑफिस है वहाँ पे वहाँ पे जा सकते हो। और किसी भी तरह का क्लेम जैसे कि प्रोविडेंट फंड हो गया, पेंशन हो गया, पार्शियल विदड्रॉल हो गया, या फिर claim and transfer claims and can be processed under novel initiative. तो मतलब जैसे कि आपको अभी जो पिछले महीने प्रधानमंत्री ने शुरू किया था एक one nation one ration card की भी आप पूरे देश में कहीं से भी राशन कार्ड ले सकते हो। तो उसी तरह से ई पी एफ ओ ने एक लॉन्च किया है कि भी आप क्लेम, अगर आपका कोई ई पी एफ ओ का क्लेम है जैसे प्रोविडेंट फंड का हो गया, पेंशन का हो गया, पार्शियल विदड्रॉल क्लेम हो गया, ट्रांसफर क्लेम हो गया, तो ये सभी आप पूरे इंडिया में जहाँ भी ई पी एफ ओ का रीजनल ऑफिस वगैरह है तो वहाँ से कहीं से भी आप ये अपना जो फैसिलिटी है वो गेन कर सकते हैं, अपना जो ये फैसिलिटी ले सकते हैं। नेक्स्ट है इंटरनेशनल अफेयर के रिलेटेड, इंडिया ने ज्वाइन कर लिया है G P A I as founding member. तो जी पी आई क्या है, global partnership on artificial intelligence, इस इंडिया ने ज्वाइन किया है as founding member. Founding member का मतलब हो गया कि अभी नई शुरुआत हुई है इसकी जो फाउंडेशन है, और इंडिया भी उस फाउंडिंग मेंबर्स में जो शुरुआत की थी जिन जिन देशों ने, उनमें ये शामिल है। As founding member to support responsible and human centred development. तो जो यूज़ ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और जो कि मानव केंद्रित विकास है उसके ऊपर जो काम करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन है फाउंड इसको बनाया गया है global partnership on artificial intelligence को। With this India has join the league of leading nations. तो लीडिंग नेशंस हैं जो उनके जो लीग है उनको ज्वाइन कर लिया है इंडिया ने। And economies including U S, U K, U, E U, E U का मतलब हो गया European Union, Australia, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Mexico, New Zealand, Republic of Korea. Republic of Korea का मतलब यहाँ पे हो गया South Korea, and Singapore for launch of G P I. तो ये सारे देश हैं, इनके नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
तो इनके नाम सबको याद होने चाहिए। ये सब क्या है कि जो जीपीआई है उनको फाउंडिंग मेंबर्स कौन है, ये सब हैं, इनके इनके साथ साथ इंडिया भी एक फाउंडिंग मेंबर है। तो जीपीआई क्या है? GPI international multi stakeholder initiative है and initiative first of its type initiative for evolving better understanding. तो बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके और ऑफ चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज। तो चैलेंजेस क्या हैं, जो आप जो कठिनाइयाँ आती हैं, एंड अपॉर्चुनिटीज़ का मतलब जो अवसर हैं, तो उनको एक तरह से क्या कर सके, बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके अराउंड एआई, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके अराउंड जो भी अंडरस्टैंडिंग है, जो भी चैलेंजेस हैं, चुनौतियाँ आती हैं, उनको अच्छे से समझा जा सके। तो ये इस तरह का क्या है, अपनी तरह का पहला इनिशिएटिव है। It was officially proposed by France and Canada at the Biarritz summit in August 2019। तो अगस्त 2019 में क्या हुआ था, बियारिट्ज समिट हुआ था, उसमें क्या किया, जो फ्रांस और कनाडा है उन्होंने ये प्रपोज किया था कि भी ऐसा कुछ क्या बनाना चाहिए, एक इनिशिएटिव लेना चाहिए, ऐसा कुछ एक समय वो ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहिए। तो GPI will initially be comprised of four working groups focused on responsible AI, data governance, future of work and innovation and commercialisation. तो ये चार ग्रुप्स हैं, उनके ऊपर क्या, क्या करेगा ये जो जीपीआई है वो क्या करेगा, काम करेगा, ये चार ग्रुप इसमें शामिल होंगे। नेक्स्ट है India ranked sixth as nuclear weapons increase since nuclear weapons increased since 2019, US tops SIPRI's जो ईयर बुक निकली है सिपरी की, उसने क्या किया है कि इंडिया कौन से नंबर पे आया है, छठे नंबर पे आया है। न्यूक्लियर वेपन्स की जो मात्रा है इंक्रीज की गई है उसमें क्या आया है, छठे नंबर पे आया है। और यूएस कौन है, टॉपर है, यूएस टॉपर है। तो अभी देख लेते हैं in accordance with the SIPRI year book 2020। तो ईयर बुक 2020 निकाली है सिपरी ने। सिपरी एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसका फुल फॉर्म क्या है, जो स्वीडिश थिंक टैंक है जिसका नाम है Stockholm International Peace Research Institute. तो Stockholm International Peace Research Institute SIPRI, इसकी क्या है, ये एक क्या है कि जो आर्मामेंट्स हैं, आर्मामेंट मतलब कि कितने हथियार उसने किसी देश ने अपने जो सेना है या अपने जो बटालियन है उसमें शामिल किए हैं। डिसआर्मामेंट का मतलब कितने हथियार उन्होंने नष्ट कर दिए हैं कि भी ख़त्म कर दिए हैं, जैसे न्यूक्लियर जो हथियार हैं उनको ख़त्म कर दिया है ताकि दूसरे देशों के साथ शांति बनाए रख सके। एंड इंटरनेशनल सिक्योरिटी, तो इसमें इंटरनेशनल सिक्योरिटी के ऊपर भी बात की गई है। तो ये पूरी फुल फॉर्म ये सिपरी की जो ईयर बुक 2020 है, armaments, disarmaments and international security है, इसकी क्या है पूरा नाम है जो बुक का जो ये सिपरी ने निकाली है। Number of nuclear warheads in the Indian arsenal pegged at 150 in comparison to 2019 report when India had 130 to 140। तो जो 2019 में रिपोर्ट निकाली गई थी वो कौन से साल की निकाली गई थी, दो 2018 साल के लिए। और जो अभी इंडिया जो ईयर बुक 2020 निकली है ये 2019 के लिए है। तो 2018 में हमारे पास 130 से 140 न्यूक्लियर वारहेड थे, अभी कितने हो गए वो 150 हो गए हैं 2019 में।
Following table shows the number of warheads. तो वारहेड के बारे में बताया गया है एज ऑफ जनवरी 2020। तो जनवरी 2020 तक कौन से देश के पास कितने थे वो थोड़ा बताया गया है। मेन मेन जो देश हैं, पहला देश है यूएसए, अठावन सौ वारहेड से न्यूक्लियर वार यानी न्यूक्लियर हथियार हैं। रसिया के पास तिरसठ सौ पचहत्तर हथियार हैं, यूके के पास दो सौ पंद्रह हैं और इंडिया के पास डेढ़ सौ हैं। तो deployment warheads of US are more than Russia, that is why the former has been placed at first rank. तो जो डिप्लॉयमेंट है यानी तैनाती है कि जैसे कि बना तो लिए, बना तो रखे हैं रशिया ने सबसे ज़्यादा, लेकिन जो तैनात कर रखे हैं भी अपने पूरी तरह से रेडी इन रेडी सिचुएशन में है कि भी किसी टाइम भी अगर यूज़ करना पड़ सके तो वो यूज़ कर सकते हैं। तो उस मामले में कौन ज़्यादा है, यूएसए ज़्यादा है, इसलिए उसको फर्स्ट रैंक मिली है। तो सिपरी के बारे में जान लेते हैं, इसके चेयरमैन हैं जो एम्बेसडर जैन एलियसन हैं और डायरेक्टर हैं डैन स्मिथ, हेडक्वार्टर है स्टॉकहोम स्वीडन में। तो नेक्स्ट है banking न्यूज़। banking न्यूज़ में एयरटेल पेमेंट बैंक ने लॉन्च किया है Suraksha salary account for MSMEs. MSMEs क्या होगी, medium micro scale and micro small and medium enterprises होगी। तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने ऐसा ये क्या किया है, सुरक्षा सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है एमएसएमई के लिए। The account will enable for the S M S M S M E and other organisations to make cashless payment हो सकेगी and provide financial security to their employees. तो ये क्या होगा, एक तरह एक तो जो कैशलेस पेमेंट हो सकेगी और जो इसके एम्प्लॉयज़ वगैरह हैं एम एस एम ई के, उनको क्या करेगी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड हो सकेगी। Feature of Suraksha salary account क्या है कि नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड, कि जैसे धन जन धन खाते में क्या था कि कोई मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड नहीं था। And two cover insurance, two covers insurance covers included namely hospital hospicash insurance and personal accidental insurance. तो ये दो दो तरह के साथ में क्या किए गए हैं, इंश्योरेंस भी कवर है इसमें, इसे जो सुरक्षा सैलरी अकाउंट है तो इसमें सैलरी भी आएगी आपकी, बैलेंस भी जो नो बैलेंस पे नो नो मिनिमम बैलेंस होगा और क्या है सुरक्षा भी होगी। क्या होगी, दो दो तरह के पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस और हॉस्पिटल हॉस्पिटल इंश्योरेंस भी क्या होगा, शामिल होगा। तो एयरटेल पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में एंड एम डी सी ओ है इसके एम जो अनुब्रता विश्वास हैं वो इनके एम डी सी ओ हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है इकोनॉमी एंड बिजनेस रिलेटेड। जो सी बी आई सी है, central board of indirect taxes and customs, उन्होंने क्या किया है, जो उनके चेयरमैन है एम अजीत कुमार, उन्होंने लॉन्च किया है e office application in all C G S Ts. तो चेयरमैन है एम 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 अजीत कुमार, उन्होंने लॉन्च कर दिया है जो application on over 500 C G S T. C G S T का मतलब हो गया central G S T, central goods and service tax and custom officers across India on fifteen June at New Delhi. तो इन्होंने नई दिल्ली में ये लॉन्च किया है, जो 500 कस्टम ऑफिसर वगैरह हैं उनके लिए ई ऑफिस एप्लीकेशन लॉन्च की है। तो जो ई ऑफिस ये क्या है, मिशन मोड प्रोजेक्ट है under the e governance of India. तो जो ई गवर्नेंस का मतलब क्या हो गया कि भी आपको कागज़ वगैरह की कार्रवाई नहीं करनी पड़ेगी, सब कुछ ऑनलाइन हो जाएगा और उससे क्या होगा, एक तरह से पारदर्शिता आएगी। तो पारदर्शिता आएगी तो गवर्नमेंट गवर्नेंस अच्छी होगी। तो इस मिशन के रिलेटेड क्या है, एक ई ऑफिस जो है ये लॉन्च किया गया है मिशन मोड प्रोजेक्ट के तौर पर। E office has been developed by the national informatics जो सेंटर है N I C, जो कि ज़्यादातर जो गवर्नमेंट की वेबसाइट्स वगैरह है वो कौन बनाता है, एन आई सी ही बनाता है। And supported by the department of administrative reforms and public grievances. तो D A R P G है जो department of administrative reform and public governance है, तो उनकी उसके द्वारा क्या गया है, सपोर्ट किया गया है। इसके बारे में सी बी आई सी के बारे में जान लेते हैं। चेयरमैन है एम अजीत कुमार और हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। एन आई सी का जो डायरेक्टर जनरल है वो है नीता वर्मा, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में। तो नेक्स्ट न्यूज़ है इंडियन की, इंडिया का जो फॉरेन एक्सचेंज है रिजर्व वो क्रॉस कर गया है 500 यूएस बिलियन डॉलर को फॉर द फर्स्ट टाइम। तो in accordance with the weekly statistic data, जो वीकली स्टैटिस्टिक डाटा जो रिलीज किया जाता है आरबीआई के द्वारा हर वीक, तो उसमें जो इंडिया का फॉरेन रिजर्व है वो 500 यूएस बिलियन डॉलर को जो मार्क है 500 बिलियन यूएस डॉलर का उसका क्रॉस कर गया है। और इसका क्या है कि टोटल कितना है अभी उसके हिसाब से, रिपोर्ट के हिसाब से जो 501.7 बिलियन यूएस डॉलर है एज ऑफ जून 5। तो 5 जून को ये नया डाटा रिलीज़ किया, 5 जून को तक का ये डाटा था जो पिछले हफ्ते हमने इसी, इसी हफ्ते क्या किया गया है, रिलीज़ किया गया है। A rise of eight point two two billion dollar in a week. तो ये कितना है, एक बिलियन एक वीक में कितना ये इंक्रीज हो चुका है, जो आठ पॉइंट दो दो यूएस बिलियन डॉलर है। तो इंडिया का फॉरेन रिजर्व है जो वो कंप्राइज करता है फॉरेन करेंसी एसेट्स भी। फॉरेन करेंसी एसेट का मतलब क्या हो गया कि फॉरेन की करेंसी कितनी है हमारे पास, यूएस डॉलर कितना है या फिर जो यूरोपियन यूनियन का है जो पाउंड है वो कितना है, तो मतलब इस तरह से क्या है यूरो है वो सभी कितने हैं, करेंसी कितनी है, गोल्ड रिजर्व कितने हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स कितने हैं, एंड जो इंडिया का रिजर्व पोजीशन है with the international monetary fund. तो क्या है इंडिया जो आरबीआई है, जो इंडिया है, इंडिया पूरा देश के तौर पर आरबीआई क्या है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में भी क्या रखता है, अपना रिजर्व रखता है। तो उन सबको मिला करके जो इंडियन फॉरेक्स रिजर्व है वो पूरा एक तरह से कैलकुलेट किया जाता है। नेक्स्ट अपॉइंटमेंट रिजिग्नेशन से रिलेटेड जो पीएम केयर्स फंड ट्रस्टी हैं अपॉइंट करता है, उन्होंने अपॉइंट किया है जो SAARC and associates as auditor. तो जो ट्रस्टीज हैं पीएम में, जो citizens assistance and relief in emergency situations PM cares fund जो बनाया गया था अभी कोविड नाइन्टीन के केस में, जो उन्होंने क्या किया है कि जो उन्होंने अपॉइंट किया है जो सार्क हैं, सार्क कंट्रीज हैं और उसके एसोसिएट्स हैं, उनको SAARC and associates New Delhi based chartered accountant. अच्छा ये जो है ये क्या है कि सार्क एंड एसोसिएट्स एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का ग्रुप है, एंड इनको ऑडिटर के तौर पर क्या किया गया है for the next three years जो अपॉइंट किया गया है। तो सार्क एंड एसोसिएट के जो फाउंडर और चेयरमैन है सुनील कुमार गुप्ता है एंड जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। किर्गिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मुखम्मद मुखम्मद काली अबिल गजिए, तो ये नाम है, अजीब सा नाम है, देख लेना आप। तो इनको इन्होंने रिज़ाइन कर दिया है, तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी क्वेश्चन में आ सकती है। तो पंद्रह जून को इन्होंने रिज़ाइन किया था, किर्गिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, बावन साल के हैं, इन्होंने रिज़ाइन किया है amid ongoing criminal investigation into whether the government illegally sold radio frequency. तो रेडियो फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो जैसे कि हमारे इंडिया में भी एक बार केस उठा था जो टू जी घोटाला था, तो उसी तरह से ये रेडियो जो फ्रीक्वेंसी घोटाला है उसके ऊपर गवर्नमेंट के ऊपर एलिगेशंस लगे हैं, एलिगेशंस लगे हैं। तो उसके केस में क्या कर दिया इन्होंने, अपना जो इस्तीफा है वो दे दिया है। He was appointed as prime minister by president जो सोरोनबाई जीनबेकोव है, उन्होंने क्या किया था, इनको अपॉइंट किया था president after succeeding Sapar Isakov in April 2018। तो अप्रैल 2018 में इन्होंने प्राइम मिनिस्टर की शपथ ली थी और अभी इन्होंने 15 जून को क्या कर दिया है, रेजिग्नेशन दे दिया है। तो किर्गिस्तान का कैपिटल है बिश्केक एंड जो करेंसी है वो क्या है, किर्गिस्तानी सोम। एक्विजिशन में मर्जर्स के बारे में जान लेते हैं। जो सीसीआई है, उन कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, उन्होंने अप्रूव कर दिया है जो एक्विजिशन है by McRitchie in 91 Streets Ascents and API. तो ये इन्होंने ये जो एक्विजिशन है इसको मंजूरी दे दी है। अप्रूव कर दिया है by McRitchie investment private limited है जो in 91 streets media technology limited, जो एसेंट हेल्थ एंड वेलनेस जो solution private limited and API holding private limited under section 31 one of the competition act 2002। तो ये इसने कंपनी ने तीनों में कुछ कुछ हिस्सेदारी ली है अपनी, तो उसके वो जो किसी ने अप्रूव कर दिया है, जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने अप्रूव कर दिया है। सीसीआई के बारे में जान लेते हैं। ये 2003 में अक्टूबर में फॉर्म हुआ था, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और चेयरमैन है इसके अशोक कुमार गुप्ता। इन्वायरमेंट से रिलेटेड न्यूज़ है, जो पाँच साल पाँच सौ साल पुराना एक टेंपल है जो फाउंड किया गया है महानदी रिवर में, उड़ीसा में एक मिला है, पानी थोड़ा उसके अंदर नीचे मिला है। ये इसका कहा जाता है कि ये कम से कम तकरीबन डेढ़ सौ दो सौ सालों से जब पानी के अंदर डूब गया था, डेढ़ सौ डेढ़ सौ दो सौ साल पहले, तो वो अभी उसके बारे में हमें पता चला है। तो दीपक कुमार नायक है project assistant of Indian National Trust for art and culture, art culture and heritage. तो इंटैक्ट है, इंटैक्ट है जो उसके जो प्रोजेक्ट असिस्टेंट हैं दीपक कुमार नायक, उन्होंने किसके साथ मिलकर के, रविंद्र राणा है हेरिटेज एंथुसियास्ट ऑफ उड़ीसा, उन्होंने लोकेट किया है कि 500 साल का जो 500 साल पुराना एक मंदिर है, सबमर्ज मंदिर का मतलब क्या होगा कि वो पानी के अंदर डूब चुका था वो पूरी तरह से, तो उसको एक दोबारा से खोज निकाला है इन महानदी रिवर नियर बैदेश्वर, बैदेश्वर जगह है कोई इन पद्मावती एरिया कटक में, कटक में तो उड़ीसा में ये महा महानदी रिवर में मिला है। तो documentation project of the heritage site in the Mahanadi valley was launched by INTACH Odisha in 2019। तो ये 2019 में महानदी में कुछ प्रोजेक्ट वगैरह चलाया गया था, डॉक्यूमेंटेशन प्रोजेक्ट, तो उसके तहत ये मिला है जो मंदिर है। तो this is a pilot project of INTACH and in the first of its kind study in on any river in India. तो ये क्या है, एक pilot project, pilot project, project का मतलब क्या हो गया कि भी एक तरह से प्रैक्टिक जो एक्सपेरिमेंट के तौर पर ये यूज किया गया है और काफ़ी सफल, सफल हुआ है। आपको जैसे पता चल गया होगा, जैसे कि इन्होंने क्या कर लिया है, जो एक मंदिर खोज निकाला है जो 500 साल पुराना था, जो नदी के अंदर वो क्या था पूरी तरह से डूब चुका था। तो इंटैक्स के बारे में जान लेते हैं, चेयरमैन है एल के गुप्ता और जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में।
नेक्स्ट एक नई फ़िश की स्पीसीज पाई गई है, जो इसका जिसका नाम है सची जो जो थोरेक्स सिकू सिरुमेंसिस। तो ये नदी है, नई जो फ़िश की प्रजाति है ये पाई गई है इन अरुणाचल प्रदेश। तो पंद्रह जून को ये न्यू स्पीसीज मिली थी जो इसका डिस्कवर किया है अरुणाचल प्रदेश में by doctor Keshav Kumar Jha, associate professor and head है डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी के जवाहरलाल नेहरू कॉलेज जो पासीघाट है। The fish species is from genus Sicci जो थोरक्स है, जो जीन है उससे क्या है मिली है ये, उस उस प्रजाति की है, तो ये नई प्रजाति की मिली है एक तरह से। तो रीज़न क्या है इसका नाम रखने के, the fish was discovered from the junction of river Siku and Sirum near Gakang area under the Mebo circle of East Siang district. तो इसका नाम क्या रखा गया है, जो ये रिवर वगैरह के जो आपस में मिले हैं जहाँ पे, तो उनके ऊपर ये नाम रखा गया है। The fish lives in a submerged area. Submerged area का मतलब क्या है कि एक डूब क्षेत्र में रहती है, मतलब गहराई में ये नदी, ये जो फिश है वो रहती है। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू, गवर्नर है B D Mishra and national park है यहाँ पे दो तीन दो नेशनल पार्क है, Mouling national park and Namdapha national park. तो इंपॉर्टेंट डेज क्या है आज जो कल बारह जो जून सत्रह जून थी, world day to combat desertification and drought two twenty twenty जो डे था वो सेलिब्रेट किया गया था। तो मतलब कि जो मरुस्थलीकरण है और डेजर्ट है, उनको ड्रॉट है, सूखा है, उनसे लड़ने के लिए कैसे उनको एक हरे भरे एक क्षेत्र में बदला जा सकता है, उसके ऊपर क्या करते हैं, काम करते हैं, उसके लिए क्या गया है ये दिन ये वर्ल्ड डे मनाया जाता है। तो सत्रह जून को हर साल मनाया जाता है सिंस नाइनटीन नाइन्टी फाइव। तो नाइनटीन नाइन्टी फाइव में सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था वर्ल्ड डे। तो इसमें क्या है कि जो जनरल पब्लिक के को एजुकेट करने के लिए to on the international efforts to fight against desertification, तो ये जनरल पब्लिक की तरफ अवेयरनेस फैलाया जा सकता फैलाने के लिए कि भी कैसे मरुस्थलीकरण है और जो डेजर्ट्स हैं, ड्रोट्स हैं, जो सूखा है उससे लड़ा जा सकता है, उस उसके लिए लोगों को जो जागरूक करने के लिए जो वर्ल्ड डे है वो मनाया जाता है हर साल सत्रह जून को, और उन्नीस सौ पचानवे में इसको शुरू किया गया था। तो यूनाइटेड नेशन जो कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन जो C C U N C C D है उसका मोटो है healthy land is equal to healthy people. तो यानी अगर स्वस्थ भूमि है तो स्वस्थ लोग होंगे। The theme of world day, इस साल की जो थीम है वो है food feed fibre the link between क्या है कंजप्शन एंड लैंड। तो ये क्या है इस साल की थीम है। जो के एफ सी के बारे में, के एफ एस के बारे में जान लेते हैं। जो मिनिस्टर हैं पार्क चोंग हो एंड हेडक्वार्टर है the ageing Republic of Korea में। U N C C D के बारे में जान लेते हैं, इब्राहिम थियाव एंड जो हेडक्वार्टर है बोन जर्मनी में। नेक्स्ट है स्टेट न्यूज़, महाराष्ट्र ने साइन किया है बारह एम ओ यूज़ विद डोमेस्टिक और फॉरेन कंपनीज के साथ, ताकि जो एफ डी आई है वो कितने वर्थ की, सोलह हज़ार तीस करोड़ रुपए की जो एफ डी आई है वो लाई जा सके magnetic magnetic Maharashtra two point zero initiative. तो एक मैग्नेटिक महाराष्ट्र इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था पीछे भी, तो अभी उसका जो सेकंड वर्जन है वो लॉन्च किया गया है। तो उसके लिए तकरीबन सोलह हज़ार रुपये करोड़ की जो धनराशि है वो एफ डी आई है वो जो साइन हुए हैं उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट की बारह कंपनियों के साथ, जो कुछ में उसमें फॉरेन है, कुछ डोमेस्टिक है। तो जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है वो साइन किए गए हैं ताकि F D I, F D I का मतलब क्या है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितने दो सोलह हज़ार तीस करोड़ रुपए की जो महाराष्ट्र में लाई जा सके। तो जो एम आई साइन किया गया है वो साइंड बाय इंडस्ट्रीज मिनिस्टर हैं Subhash Desai on behalf of state government के बिहाफ पे और by respective global companies in their field of engineering में, कार एंड स्पेयर पार्ट्स में, मैन्युफैक्चरिंग में, आईटी में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, लॉजिस्टिक्स में, केमिकल्स में एंड फूड प्रोसेसिंग। तो ये सब जो कंपनीज हैं ये इन इन फील्ड में काम करती है। तो इनके साथ क्या किया गया है, एमओयू साइन किया गया है। महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई है, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और जो चीफ मिनिस्टर है वो कौन है, उद्धव ठाकरे हैं। तो अभी अठारह जून के current affairs की तरफ बढ़ते हैं। तो अठारह जून में सबसे पहले है नेशनल का, का जो करंट न्यूज़ है नेशनल की, वो क्या है, इंडिया टू कंस्ट्रक्ट दो पॉइंट तैंतीस करोड़ रुपए का जो धनराशि का एक सैनिटाइजेशन फैसिलिटी डेवलप करेगा। जो नेपाल का आइकॉनिक पशुपतिनाथ टेम्पल है वहाँ पर क्या करेगा इंडिया, एक सैनिटाइजेशन फैसिलिटी फैसिलिटी डेवलप करेगा। तो इंडिया ने अपनी जो फाइनेंशियल एड है नेपाली रुपीज़ सैंतीस पॉइंट तेईस मिलियन जो नेपाली रुपीज़ है, उस नेपाली रुपीज़ में मतलब इतनी अमाउंट होती है जो दो पॉइंट तैंतीस करोड़ रुपए है भारत की, उसमें क्या किया है, अपनी जो फाइनेंशियल एड है वो दी है ताकि जो सैनिटाइजेशन फैसिलिटी है पशुपतिनाथ टेम्पल काठमांडू में उसको क्या किया जा सके, पिलग्रिम्स के लिए क्या क्या किया जा सके, डेवलप किया जा सके। इन this regard MOU के एक लिंक कर दिया गया है, आपस में साइन हो चुका है Indian embassy Nepal, Indian embassy में, Nepal ministry of federal affairs and जो गवर्नमेंट जनरल एडमिनिस्ट्रेशन काठमांडू जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है उनके बीच में आपस में जो इंडिया के जो एम्बेसी है वहाँ पे उनके साथ क्या हुआ है, एक एमओयू साइन हो चुका है। With this the total outlay of the project reaches दो पॉइंट तैंतीस करोड़ की जो आउटले है, टोटल अमाउंट है वो ये होगी। And will be constructed in Nepal Bharat जो मैत्री है डेवलपमेंट पार्टनरशिप है उसके ऊपर, उसके अंतर्गत क्या होगी, ये डेवलप किया जाएगी। नेपाल की राजधानी काठमांडू है, नेपाल की currency Nepalese rupees. Prime minister हैं खड़गा प्रसाद शर्मा ओली, यानी के पी शर्मा ओली भी को जाना जाता है। प्रेसिडेंट क्या है, विद्या देवी भंडारी। तो नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स ने एस्टेब्लिश करेगी, क्या करेगी, to establish and upgrade state facilities into Khelo India state centre of excellence. तो ये कुछ जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है खेलो इंडिया के अंतर्गत, ये मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स क्या करेगी, एस्टेब्लिश करेगी और अपग्रेड करेगी। तो सत्रह जून को जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है, किरेन रिजिजू है। उन्होंने एक प्रिपेयर किया था, एक प्रपोज किया कि भी जो Khelo India state centre of excellence है किस C I K I S C E, तो इन्होंने खेलो इंडिया स्कीम के तहत ये जो पांच स्टेट आठ हैं स्टेट ओन्ड फैसिलिटीज़ है उनको अपग्रेड करना है किसमें, के I S C C में। तो ये इन्होंने जो वो किया, अनाउंसमेंट की है। तो एट फैसिलिटी है वो क्या है, चार उनमें से क्या है, नॉर्थ ईस्ट रीजन से है और चार फ्रॉम अदर रीजन से हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ जो यूथ है अफेयर एंड स्पोर्ट्स है वो कौन है, किरण रिजिजू है। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, सेक्रेटरी ऑफ स्पोर्ट्स कौन है, उषा शर्मा है।
जो सेक्रेटरी ऑफ यूथ अफेयर्स वो कौन है? रवि मित्तल है, वो सेक्रेटरी ऑफ स्पोर्ट्स हैं। तो ये पूरी ministry youth affairs and sports की, तो इसमें सेक्रेटरी ऑफ स्पोर्ट्स आ गए उषा शर्मा, यूथ अफेयर हो गए रवि मित्तल। तो नेक्स्ट है इंटरनेशनल न्यूज़। इंटरनेशनल न्यूज़ में क्या है? India is the ninth largest recipient of FDI. तो जो 2019 में एफडीआई आई थी पूरे भारत में, तो उसको वर्ल्ड में कंपेयर किया जाए तो सबसे जो नौवां कंट्री है इंडिया पूरे वर्ल्ड में जिसमें सबसे ज़्यादा क्या आई है, जो एफडीआई है वो आई है विद 51 यूएस बिलियन डॉलर की जो एफडीआई है 2019 में टोटल आई है। यूएस ने इसको टॉप किया है और क्या है यूएन जो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग ये बताई गई है। तो यूएन की जो ट्रेड बॉडी है United Nation Conference on Trade and Development यानी uni U N C T A D, उन्होंने वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी की है। उसमें इंडिया नाइन्थ लार्जेस्ट रिसिपिएंट हो गया है एफडीआई का 2019 आफ्टर रिसीविंग कितना 51 यूएस बिलियन डॉलर का last year and increase of 20%। तो पिछले जो 2018 में जितनी आई थी उससे क्या हो गया है कि जो दो ट्वेंटी परसेंट का क्या हो गया इंक्रीज आया है from 42 billion US dollar of FDI received in 2018। तो 42 बिलियन डॉलर का 2018 में था और 2019 में कितना आया है 51 यूएस बिलियन डॉलर का जो एफडीआई है वो आया है, पूरे भारत में इन्वेस्टमेंट आई है। इंडिया क्या है जो साउथ ईस्ट साउथ एशियन देश हैं उनमें सबसे ज़्यादा इंडिया है, लेकिन पूरे वर्ल्ड में अगर कंपेयर किया जाए तो वहाँ पे नाइन्थ प्लेस पे आता है इंडिया। तो जो ग्लोबल एफडीआई फ्लो है are forecast to decrease up by forty percent. तो ट्वेंटी ट्वेंटी में क्या है जो एफडीआई है वो डिक्रीज हो सकती है फोर्टी परसेंट में पूरे ग्लोब पे, क्योंकि कोरोना वायरस के जो चल रहा है उसकी वजह से हो सकती है। From their value in of to one point five four trillion US dollar की जो वैल्यू थी 2019 में, मतलब टोटल जो एफडीआई आई है किसी भी देश में, एक देश से दूसरे देश में, तो उसकी टोटल अमाउंट थी one point five four trillion US dollar. तो जो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट उसके बारे में जान लेते हैं। It has been publish annually since 1991 में से ये स्टार्ट की गई थी, उसके बाद हर साल ये पब्लिश की जाती है कि भी जो ट्रेंड्स वगैरह चल रहे हैं एफडीआई के पूरे वर्ल्ड में, कि भी कितने के कौन से देश में कितनी एफडीआई आई है उस साल में, तो उसके ऊपर ये क्या है रिपोर्ट दी जाती है at regional and country levels, तो हर लेवल पे दी जाती है। And emerging measures to improve its contribution to development. तो इससे क्या कुछ डेवलपमेंट हो सकता है, डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूशन हो सकता है किसी भी देश में, तो उसके ऊपर भी क्या किया जाता है मेजर्स वगैरह उनके बारे में भी बताया जाता है। तो U N C T A D क्या है, उसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और जो सेक्रेटरी जनरल हैं एक वो कौन है, जो डॉक्टर मुखीसा किटुई है। तो ये एक यूएन की यूनाइटेड नेशन की क्या है, एक सब्सिडरी है। India stand at forty third position in thirty second edition of I M D's जो कम्पिटिटिव रैंकिंग 2020 है वो I am D ने रिलीज़ की है, उसमें फोर्टी थर्ड पोजीशन इंडिया की आई है और जो सिंगापुर है उन्होंने टॉप किया है। तो 16 जून को इन्होंने रिलीज़ की गई थी जो वर्ल्ड कम्पिटिटिव इंडेक्स है डब्ल्यू सी आई ट्वेंटी ट्वेंटी, उसमें जो थर्टी सेकेंड एडिशन था इस बार जो जो ट्वेंटी ट्वेंटी का, जो उसमें जो तिरसठ इकोनॉमीज हैं अक्रॉस the globe, उसमें इंडिया की रैंक आई है फोर्टी थर्ड। प्रिपेयर्ड बाय किसके द्वारा? स्विट्जरलैंड के बेस्ड कंपनी है कि जो इसका नाम क्या है, international institute of management and development, I I M D के, आई I am D के नाम से इनको जाना जाता है। उन्होंने वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस सेंटर है जो वहाँ पे उसने क्या किया है, ये लॉन्च किया है। तो इंडियन इकोनॉमी किस कितने प्लेस पर रही है, फोर्टी थर्ड पोजीशन पर रही है। सिंगापुर क्या है, उन्होंने टॉप किया है due to strong economic performance and comes from robust international trade and investment, employment and labour market measure. तो ये कुछ मेजर लिए गए थे जो सिंगापुर गवर्नमेंट है उसके द्वारा, तो उसकी वजह से जो सिंगापुर ने टॉप किया है जो कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है ट्वेंटी ट्वेंटी का। तो जो आई आई I am D है, international institute of management management development, उसका हेडक्वार्टर है लुसेन स्विट्जरलैंड में ही। तो स्विट्जरलैंड में ही ये जो सिंगापुर है, सॉरी सिंगापुर टॉप किया है, लेकिन जो हेडक्वार्टर है वो लुसेन स्विट्जरलैंड में है और चेयरमैन है इसके माइकल डिमेरे। अभी नेक्स्ट न्यूज़ है banking एंड फाइनेंस रिलेटेड, जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है ए आई आई बी, उन्होंने अप्रूव कर दिया है सेकंड लोन ऑफ जो seven fifty U S million dollar का जो लोन है उन्होंने कोविड नाइन्टीन जो रिलीफ फंड है यानी कि क्राइसिस रिकवरी फैसिलिटी है उसके अंतर्गत इंडिया को seven fifty million U S dollar का क्या किया है, लोन अप्रूव कर दिया है इंडिया के लिए। तो अभी तक क्या है, India has received US dollar one point two five billion US dollar का क्या है लोन जो है वो ले चुकी है। कहाँ से, जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है वहाँ से ये पहले ले चुकी है, लेकिन अभी सात सौ पचास का जो मिलियन यूएस डॉलर का टोटल अभी दे दोबारा फिर, फिर से दे दिया है। This is loan is co financed by Asian Development Bank. तो इसके साथ साथ जो ए आई आई बी है उसके साथ जो एशियन डेवलपमेंट बैंक उसने मिलकर ये लोन दिया है इंडिया को, ताकि जो कोविड नाइन्टीन है उससे क्या लड़ सके लड़ सकें और उसके इम्पैक्ट को कम कर सकें, जो लोग हैं गरीब लोग हैं उनके ऊपर ना पड़े, कम इम्पैक्ट पड़े, तो इसके लिए ये लोन दिया गया है। तो loan aims to strengthen India economic जो एड है उसको स्ट्रेंथन करने के लिए, मजबूत करने के लिए, बिजनेसेस हैं, एक्सपेंड सोशल सेफ्टी है उसको सोशल सेफ्टी को इंक्रीज करने के लिए, and nets for the need and needy and healthy care systems. तो हेल्दी केयर सिस्टम को भी डेवलप करने के लिए, और जो गरीब हैं, जो जिनके पास खाने के लिए खाना नहीं है, और जो जो मज़दूर हैं जो एक तरह अपनी जगह पर जा रहे हैं, जो माइग्रेंट मजदूर हैं, तो उनके लिए भी क्या कर सकें, जो सेफ्टी मेजर्स वगैरह हैं वो सरकार ले सके, इसके लिए लोन दिया गया है। तो ए आई आई बी के बारे में जान लेते हैं। हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में और प्रेसिडेंट हैं जिन लिक्विन, तो ये प्रेसिडेंट है इनके। नेक्स्ट है H D F C Ergo and tech firm कौन है, टेक फर्म कौन सी है, ट्रोपो ट्रोपोगो है। उन्होंने जॉइंटली एक लॉन्च किया है इंडिया का first pay as you fly insurance for drones. तो ये ड्रोन्स के लिए एक इंश्योरेंस जो लाया गया है उसमें क्या है, जो पंद्रह जून को ये लॉन्च किया गया था। H D F C Ergo general insurance company, जो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है ये, और कंट्री की third largest non life insurance provider है। उन्होंने ज्वाइन किया है यूके के एक कंपनी है, यूके बेस्ड फर्म है जिसका नाम है ट्रोपोगो लिमिटेड। तो इन्होंने क्या है अपनी तरह का पहला India's first pay as you fly insurance, ताकि ड्रोन ड्रोन ओनर है जो उनको ये क्या मिल सके, इंश्योरेंस मिल सके। अभी तक ऐसी कोई फैसिलिटी मिली नहीं थी, लेकिन तो ये H D F C Ergo और ट्रोपोगो ने क्या किया है आपस में जो बात करके क्या किया है, ये लॉन्च किया है। तो member of this policy can claim an insurance up to दस लाख तक का इंश्योरेंस मिलेगा on Tropogo mobile app and they can opt for four hours one day और a one month cover to insure themselves against third party liability. तो ये कुछ तीन तरह के दिए गए हैं, चार आवर का या फिर वन डे का या फिर पूरे वन मंथ का एक कवर है, वो खरीद सकते हैं तो थर्ड पार्टी लाइबिलिटीज है उनके खिलाफ। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। इसका अभी हेडक्वार्टर पहले उसका जान लेते हैं। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, जो H D F C Ergo general insurance limited है और एम डी सी ओ है रितेश कुमार। और जो ट्रोपोगो लिमिटेड है उसका हेडक्वार्टर है South Glamorgan United Kingdom UK और फाउंडर हैं संदीपान सेन। तो ये एक तरह से क्या है, इंडिया के ही हैं फाउंडर। नेक्स्ट न्यूज़ है economy and business related. Infosys ने साइन किया है क्लाइमेट प्लेज विद अमेजन के साथ and global optimism to become net zero carbon. तो ये नेट जीरो कार्बन की तरफ एक अपना कदम उठाने के लिए इन्फोसिस ने साइन किया है अमेजन के साथ। तो सोलह जून को ये इन्फोसिस ने पार्टनर किया था अमेजन एंड ग्लोबल ऑप्टिमिज्म, दो, दो कंपनियां हैं, and sign the climate pledge, एक मतलब एक क्या है वो शपथ इन्होंने आपस में ली थी। An initiative by Jeff Bezos. Jeff Bezos कौन है? फाउंडर हैं किसके, जो अमेजन के हैं, एंड क्रिस्टीना फिगरस जो फाउंडर हैं ग्लोबल ऑप्टिमिज्म की। दोनों ही इनके नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। And former United Nation climate chief to become net zero carbon by twenty forty. तो जो क्रिस्टीना फिगरस हैं वो क्या है, एक तरह से फॉर्मर क्या है ग्लोबल जो मतलब यूनाइटेड नेशन की जो क्लाइमेट चीफ रह चुकी हैं। तो उन्होंने दो हज़ार चालीस तक जो net carbon net zero carbon है उसको अटेंड करने के लिए आपस में एक प्लेज की है, एक शपथ ली है। Ten years ahead of the Paris agreement. तो पेरिस एग्रीमेंट कब तक है, टू थाउजेंड थर्टी का है। तो उसके मतलब बाद दस साल के बाद तक क्या किया है इन्होंने कि भी नेट जीरो हम कार्बन क्या कर सकेंगे, अटेन कर सकेंगे। तो इन्फोसिस के सी ओ एंड एम डी हैं सलील परेख एंड अमेजन के फाउंडर एंड सी ओ हैं जेफ बेजोस। तो नेक्स्ट है अवार्ड एंड रिकॉग्निशन से रिलेटेड। तो इंडियन स्टार्टअप है जो स्टेलेप्स एंड जस्ट मनी, उन्होंने आर वो पार्ट बन चुके हैं जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की लिस्ट है टेक्नोलॉजी पायनियर्स ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी का। तो सोलह जून को जो दो इंडियन स्टार्टअप हैं स्टेलेप्स एंड जस्ट मनी, वो फीचर किए गए थे लिस्ट ऑफ टेक्नोलॉजी पायनियर्स में। पायनियर का मतलब होता है कि अपने जो काम में वो निपुण सबसे ऊपर, मतलब फील्ड में, अपने फील्ड में सबसे ऊपर हैं जो। तो एक release by World Economic Forum, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ये रिलीज़ की थी लिस्ट। इसमें क्या कहता था कि जो पायनियर्स हैं addressing the global issues with advance technology, तो जो ग्लोबल इश्यूज चल रहे हैं अभी हाल फिलहाल में, तो उनको कैसे जो टेक्नोलॉजीज़ हैं एडवांस टेक्नोलॉजी उसकी हेल्प से लड़ा जा सकता है, उनको इश्यूज़ को ख़त्म किया जा सकता है, उनके लिए सोल्यूशन निकाला जा सकता है, उस पर काम कर रहे हैं जो उनको एक लिस्ट निकाली गई है।
तो इसमें एक लिस्ट निकाली गई, उसमें क्या है कि जो more than 25 industries in the list are led by females which is twice the industry average. तो नॉर्मली क्या होता है कि इंडस्ट्री एवरेज में इतनी कुछ ज़्यादा होती नहीं है, तो मोर देन 25 इंडस्ट्रीज हैं जो इस लिस्ट में आई हैं, उनमें से क्या है कि जो मोस्टली लेड किसी द्वारा लेड की गई हैं, फीमेल है जो वो हेड है, मतलब एक तरह से वो नेतृत्व कर रही हैं पूरी कंपनी का, इंडस्ट्री का। तो जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है उसका फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है क्लाउस श्वाब एंड प्रेसिडेंट है बोर्गे ब्रेंडे। हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जस्ट मनी के फाउंडर हैं लिजी चैपमैन, प्रिया शर्मा एंड आशीष अन, जो अनथरन है, अनथरमन है। हेडक्वार्टर है बेंगलोर कर्नाटका में। स्टेलैप्स के जो सीईओ हैं वो हैं रंजीत मुकुंदन। हेडक्वार्टर है बेंगलोर कर्नाटका में। नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट रेजिग्नेशन से रिलेटेड न्यूज़। तो डीके जैन है कौन, BCCI first ever ombudsman gets a 1 year extension. तो बीसीसीआई के जो पहले सबसे पहले कौन बने थे, डीके जैन बने थे। लास्ट ईयर वो बने थे जो first year, first ever ombudsman बने थे। ओम्बड्समैन का मतलब क्या हो गया कि भी अगर कोई प्रॉब्लम वगैरह है तो आप उनके पास जा सकते हैं। तो उन्हें as ethics officer and ombudsman की जो पोस्ट मिली थी उनके लिए एक साल का क्या कर दिया गया है, उनको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो tenure of former supreme court जज, तो ये पहले क्या थे, डी के जैन फॉर्मर के सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं पहले। तो ethics officer and ombudsman BCCI के जो board of control for cricket in India, ये काफ़ी जो ये इसका फुल फॉर्म है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन में पूछा जा सकती है। इसको बीसीसीआई को आगे पीछे घुमा करके वर्ड्स को आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है। तो इन्हें एक साल का एक्सटेंशन मिल गया है इन जून 2020, तो ये जून 2021 तक अभी जो बीसीसीआई के जो ओम्बड्समैन एथिक्स ऑफिसर हैं वो बने रहेंगे। ड्यू टू करंट कोविड नाइन्टीन की जो सिचुएशन चल रही है उसको करके क्या कर दिया गया है, इनको एक्सटेंशन दे दी गई है। He was the first ever ombudsman थे जो बीसीसीआई के appoint by the Supreme Court in February 2019। तो इनको फरवरी 2019 में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अपॉइंट किया गया था। फर्स्ट एवर ये ऐसी अपनी तरह के ओम्बड्समैन है बीसीसीआई में। तो बीसीसीआई का जो प्रेसिडेंट है वो सौरव गांगुली है, हेडक्वार्टर है मुंबई में। नेक्स्ट जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इंडियन रेलवे इंस्टॉल किया है जो automatic ticket checking and managing access machine है, उन्होंने किया है first of its kind at Nagpur station. तो नागपुर स्टेशन पे इन्होंने क्या है अपने जो first automatic ticket collect checking है और मैनेजिंग एक्सेस मशीन है उसको क्या किया है वहाँ पे इंस्टॉल कर दिया है नागपुर स्टेशन पे। तो जो सेंट्रल रेलवे के अधीन आता है ये कौन सा, नागपुर जो जोन है, नागपुर स्टेशन है, वो सेंट्रल रेलवे जोन के अधीन आता है। तो उन्होंने क्या कर दिया है, जो आत्मा, आत्मा इसकी फुल फॉर्म क्या है, A T A automatic ticket checking and management access machine. तो आत्मा इसकी फुल फॉर्म है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है नाम। तो machine has been introduced at the station under the new innovative new fare revenue ideas scheme. तो जो निन फ्री स्कीम है, जो पॉलिसी है उसके तहत क्या किया गया है, इसको इंट्रोड्यूस किया गया है to prevent transmission of COVID nineteen. ताकि जो क्या ऐसे पहले क्या था कि टिकट वगैरह चेकिंग करने के लिए मैनुअली चेकिंग की होती थी, तो उससे क्या है आपस में आगे अभी जो कोरोना वायरस का केस चल रहा है तो उसमें कोरोना वायरस फैलने का खतरा है, उसके को खतरे को टालने के लिए जो ऑटोमेटिक मशीन है वो लगाई गई है, जिसका फुल फॉर्म है आत्मा। तो this is a innovative earning contract implemented by Nagar Nagar central जो रेलवे है, रेलवेज है उसके द्वारा ये इम्प्लीमेंट की गई है फॉर प्रिवेंशन ऑफ कोविड नाइन्टीन। तो इसका इंडियन रेलवे के बारे में जान लेते हैं। चेयरमैन रेलवे बोर्ड के वी के यादव हैं और यूनियन रेलवे मिनिस्टर हैं वो हैं पीयूष गोयल। नेक्स्ट न्यूज़ है स्पोर्ट्स से रिलेटेड, जो fourth Asian youth para games होने थे to be held in Bahrain में होंगे तो दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में होंगे, दिसंबर 2021 में। तो जो एशियन पैरालंपिक कमेटी है एपीसी, उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि जो fourth Asian youth para games हैं वो बहरीन में होंगे फ्रॉम एक से दस दिसंबर 2021 में। तो event will be organise in partnership with the National Paralympic Committee of Bahrain. तो जो बहरीन की नेशनल पैरालंपिक कमेटी है उसके साथ मिलकर के ये ऑर्गेनाइज किए जाएंगे जो गेम्स है बहरीन में with the support of the local government. This is the first time in Bahrain will host a big para sports event. तो फर्स्ट टाइम है ये, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो सकता है क्योंकि क्या है फर्स्ट टाइम किसी देश में अगर कोई इवेंट है, कोई जो गेम्स वगैरह हैं अगर पहली बार हो रहे हैं तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो एपीसी का, का हेडक्वार्टर जान लेते हैं, वो है दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, और जो प्रेसिडेंट है वो है माजिद रशीद, यूएई के ही है ये। और बहरीन की जो पैरालंपिक कमेटी है उसके प्रेसिडेंट हैं शेख मोहम्मद बिन दुवैज अल खलीफा। ऑबिचुअरी के बारे में जान लेते हैं। महावीर चक्र अवार्डी और 1971 के वार हीरो रह चुके लेफ्टिनेंट जनरल राजमोहन वोहरा का देहांत हो गया है अट्ठासी साल की उम्र में due to Covid nineteen. Covid nineteen की वजह से इनका देहांत हो गया है। तो चौदह जून को इनका देहांत हुआ था। महावीर चक्र अवार्डी हैं ये, महावीर चक्र इनको मिला हुआ है। लेफ्टिनेंट जनरल की पोस्ट पर से रिटायर हो चुके हैं राजमोहन वोहरा, उनका देहांत हो चुका है अट्ठासी साल की उम्र में। He was born in 1932 in Shimla. तो शिमला में इनका जन्म हुआ था। He received Mahavir Chakra in 1972, तो क्योंकि इन्होंने जो 1971 का वार था इंडिया पाकिस्तान वार, उसके क्या है ही रिसीव्ड उन, उस, उसके लिए क्या मिला इनको जो महावीर चक्र है वो मिला था। In the role in the battle of Basantar. तो बसंतर को जगह है वहाँ पे इन्होंने अपनी जो बैटल लड़ी थी तो उसके लिए इनको महावीर चक्र मिला था। He also received Param Vishisht Seva medal. तो इनको एक और मेडल मिला है परम विशिष्ट सेवा मेडल। तो महावीर चक्र के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। महावीर चक्र क्या है? Acts awarded for acts of conspicuous gallantry. तो बहादुरी के लिए, वीरता के लिए, विशिष्ट वीरता के लिए दिया जाता है। In the presence of enemy की भी enemy whether on the land at sea और इन एयर। तो भी जम्मू ज़मीन पे हो, समुद्र में हो, हवा में हो, अगर मतलब दुश्मन के साथ लड़ाई करते वक्त कोई बहादुरी वीरता दिखाता है तो उसके लिए क्या मिलता है? महावीर चक्र जो सेना में मिलता है। ये तीनों सेनाओं के लिए अप्लीकेबल है ये। It is the second highest जो मिलिट्री डेकोरेशन है, जो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है मिलिट्री का आफ्टर द परमवीर चक्र। तो सबसे ऊपर है परमवीर चक्र, उसके बाद आता है महावीर चक्र।
तो नेक्स्ट न्यूज़ है गोवा से रिलेटेड। जो former Goa Daman and Diu minister रह चुके हैं अच्युत काशीनाथ सिनाई उस उस गोवन उसगोनकर। तो जो क्या नाम है इनका, अच्युत काशीनाथ सिनाई उसगोनकर, तो इनका देहांत हो गया 92 साल की उम्र में। ये फॉर्मर क्या रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं गोवा दमन एंड दीव के। तो 16 जून 2020 को इनका देहांत हो गया है। ये, ये अपने जो गोवा मेडिकल कॉलेज है एंड हॉस्पिटल है लोकेटेड नियर पणजी, तो वहाँ पे इनका देहांत हो गया है due to age related and ailments. तो ये क्योंकि काफ़ी उम्र हो चुकी थी, 92 साल की उम्र हो गई थी, तो इसकी वजह से इनका कुछ बीमारी वगैरह की वजह से देहांत हो गया है। तो गोवा दमन दीव क्या था, एक यूनियन टेरिटरी था नाइनटी इंडिया का। फ्रॉम 19 दिसंबर 1961 से लेकर के 30 मई 1987 तक ये तीनों क्या थे, यूनियन टेरिटरी थे। और 1987 में जब गोवा को एक स्टेट का दर्जा दे दिया गया था तो दमन एंड दीव क्या करते थे, एक सेपरेट यूनियन टेरिटरी बना दी गई थी। तो पहले क्या था, एक यूनियन, एक ही यूनियन टेरिटरी करते, उसका नाम तो क्या था, गोवा दमन एंड दीव। तो ये सिंगल यूनियन टेरिटरी थी। अब इसको गोवा अगर स्टेट, गोवा को स्टेट बना दिया गया और जो दमन दीव है उसको क्या कर दिया, एक अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था। तो गोवा की राजधानी है पणजी, चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत, गवर्नर है सत्यपाल मलिक। स्टेट न्यूज़ क्या है, आंध्र प्रदेश है जो उसने क्या किया, first Indian state presented presented its budget amid COVID nineteen. तो कोविड नाइन्टीन के बीच में पहला एक देश बना है जिसने क्या किया, अपना जो बजट है वो क्या किया, प्रेजेंट किया है। Rupees two point two four lakh crore budget publicised by जो फाइनेंस मिनिस्टर कौन है वहाँ के, बुग्गना राजेंद्र नाथ हैं, उन्होंने अपना जो बजट है जो फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए लॉन्च किया है। तो ये फर्स्ट इंडियन स्टेट हो गया है जो कोविड नाइन्टीन के मिडल में क्या कर दिया इन्होंने, बजट को लॉन्च कर दिया है। तो आंध्र प्रदेश के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं बुगन्ना राजेंद्रनाथ राजेंद्र नाथ, उन्होंने आंध्र प्रदेश का स्टेट बजट दो पॉइंट चौबीस लाख करोड़ का बजट है जो वो फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए प्रेजेंट किया है। इसके साथ साथ आंध्र प्रदेश पहला इंडियन स्टेट बन गया है तो जिन्होंने अपना बजट लॉन्च किया है वो मैंने पहले बता दिया है। जो उन्होंने अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली भी खोली है और उसके साथ साथ जो काउंसिल है उसको खोल करके अपना जो बजट है उसको लॉन्च कर दिया है, जो कोविड नाइन्टीन की पेंडेमिक चल रही है उसके बीच में ही। Apart from this Andhra Pradesh के जो गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंद्र, उन्होंने एड्रेस किया असेंबली को थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंस के through and which is also another first for the country. तो पूरी कंट्री में ये क्या है कि पहली बार हुआ है कि जो असेंबली है उसको गवर्नर ने क्या किया हो, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है एड्रेस किया हो। ए रेवेन्यू रिसिप्ट ऑफ एक पॉइंट इकसठ लाख करोड़ प्रोजेक्ट किया गया है एंड जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है उसको एस्टिमेट किया गया है एक लाख अस्सी हज़ार जो तीन सौ बानवे पॉइंट बासठ करोड़ के ऊपर। तो आंध्र प्रदेश के बारे में क्या है, चीफ मिनिस्टर हैं ये येडुगु श्री संदिंती जगन मोहन रेड्डी यानी वाई एस जगन मोहन रेड्डी और कैपिटल है अमरावती में। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, कल मिलते हैं 19 जून की current affairs के। तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरे बच्चों को शेयर कीजिए ताकि वो भी current affairs का अपना नॉलेज है उसको बढ़ा सके। तो thank you, thank you very much.